पीछे एक नया उल्लू दिख रहा होगा, उसकी कहानी कभी आराम से सुनाऊंगा, लेकिन आपने ये देखा वीडियो, ये कला देश से बाहर नहीं जानी चाहिए, ऐसे ही कैप्शंस के साथ वायरल है ये वीडियो। साइकिलों के करतब का दिखता है कि एक युवक दो साइकिलों को एक साथ चला रहा है, स्टंट कर रहा है, लग रहा है मानो कारपोरेट का कोई employee work life balance maintain कर रहा है, कोई डॉक्टर एक साथ क्लिनिक और अस्पताल का काम कर रहा है, कोई कोडर ऑफिस के साथ मून लाइटिंग कर रहा है, या पत्रकार टीवी पढ़ने के साथ अपनी फेवरेट पॉलिटिकल पार्टी का प्रोपेगेंडा साध रहा है। वीडियो आपने देखा, कब का है कहां का है ये नहीं पता, पर इसको देख के आपके मन में क्या भाव आए बताइएगा जरूर। हाय, मेरा नाम है आशीष, आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है Social List. Show में आगे बढ़ते हैं, उसके पहले जानते हैं आज के शो में क्या है खास। atiq ahmed की गाड़ी पलटते कौन देखना चाह रहा था? कांग्रेस के प्रदर्शन के बीच काला जादू क्यों ट्रेंड होने लगा? लड़की की तारीफ में लड़के ने डायनासोर को भी धन्यवाद कह दिया। और पिक ऑफ the day में करेंगे बात ऐसे ताबूत की जो देख के मुर्दा भी कंफ्यूज हो जाए। atiq ahmed आज का सबसे बड़ा कीवर्ड रहा। टीवी पर तमाम किस्म के विजुअल्स चलते रहे, तमाम माने तमाम। गुजरात की साबरमती जेल से atiq ahmed को प्रयागराज लाया गया। 30 घंटे से लंबी इस यात्रा के रूट की पल पल की खबर आप तक पहुंचाई गई। एक और 2006 के umesh pal अपहरण केस के फैसले के पहले atiq ahmed को प्रयागराज लाया गया। दूसरी ओर अतीक के भाई अशरफ को भी बरेली जेल से लाया गया और भरा पूरा मीडिया इवेंट बना। साबरमती जेल से निकलते हुए atiq ahmed ने, इनका प्रोग्राम हमको पता है, मेरी हत्या करना चाहते हैं यूपी पुलिस के लिए कहा। उसके बाद से इस पूरी जर्नी पर प्रश्न चिन्ह लगने लगे। यहाँ एक बात मैं मुंह खोल के कह ही देता हूँ, कुछ लोग इशारों में कह रहे थे, कुछ क्रिप्टिक ट्वीट्स में, कुछ खुलेआम और कुछ चोरी छिपे दबे ढके शब्दों में, लेकिन जो सारी हवा बनी उसका मतलब ये था और उससे निकला सवाल ये था कि क्या atiq ahmed को ले जा रही गाड़ी भी पलट जाएगी। चलते चलते शिवपुरी में atiq ahmed का काफिला कहा जा रहा पुलिस का काफिला एक गाय से टकराया, तो वैसी बातें और होने लगी। रिपोर्टिंग में लगे तमाम साथियों से मैं चलते चलते ये भी कह दूं कि खुद के शब्द देखें और इसे atiq ahmed का काफिला कहने से बचें, पुलिस का काफिला कहें, कोई चुनाव जीत के नहीं लौट रहा है क्योंकि। तो मैंने ये जो गाड़ी पलट जाएगी वाला विमर्श फेंका, इसके आसपास खूब बातें हुई। ध्यान दें, तमाशबीन लोग हैं, सड़क पर कथित न्याय होते देखना चाहते हैं। हम तो संविधान और कानून की बात करने वाले लोग हैं, अपना पक्ष भी रख देते हैं। हम तो जो कानून सही है वो होते देखना चाहते हैं। भगवा क्रांति सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर प्राची कहती मिली कि रास्ते में बहुत ब्रेकर है, किसी की भी गाड़ी पलट सकती है। शब्दों में बड़ी ताकत होती है, पत्रकारों के शब्दों में थोड़ी और होती होगी। पत्रकारों ने लिखा, और जब अतीक को ला रहे काफिले के वाहन की टक्कर शिवपुरी के पास आवारा पशु से हुई, यहां भी गाड़ी पलट सकती थी।
यहां भी ध्यान दीजिएगा, किसी ने समअप किया कि देश का सारा मीडिया एक गैंगस्टर के पीछे पूछे पूरी रात। क्यों? क्योंकि सबको पूरी आशंका है कि गैंगस्टर का एनकाउंटर हो सकता है, गाड़ी पलट सकती है। अनहोनी की इतनी प्रबल आशंका वाले गजब लोग हम। किसी ने सीधे सीधे ही लिखा, अतीक की गाड़ी पलट गई, सुनने के लिए लाखों लोग बेताब हैं। फेसबुक पर एक यूजर ने लिखा, लोग सोच रहे थे कि अगर पुलिस वास्तव में यूपी की योगी सरकार की होगी तो गाड़ी जरूर पलटेगी, पलट पलट पलट, ओ तेरी धत तेरे की, पलटते पलटते रह गई, atiq ahmed की गाड़ी पलटते पलटते बची। ये क्या लिख रहे हैं, इसका क्या मतलब आ रहा है और सरकार के लिए क्या लिख रहे हैं, ये खुद ही जाने कहाँ पे ये सवाल खड़े कर रहे हैं। किसी ने सीधे सीधे फेक न्यूज ही फैला दी कि आखिरकार atiq ahmed की गाड़ी पलट ही गई और पुरानी फोटो लगा दी उसके साथ। मीडिया वालों के लिए कहा गया कि अतीक गाड़ी पलटे या ना पलटे, लेकिन मीडिया वालन में से कौनों का गाड़ी जरूर पलटे के चाहिए। इकुल को ज्यादा हितैषी बनल है, पिछवे न छोड़त हवे ओकर की कुछ रोमांचक होखे। लोगों को कुछ रोमांचक होते देखना है, क्या ही कहें। atiq ahmed के हवाले से लिखा गया कि atiq ahmed की गाड़ी पलटे ना पलटे, लेकिन अपने जीवन में पहली बार इतना डरा होगा अतीक, उसे लग गया होगा कि सरकार बदल गई है और बाबा की सरकार में हम जैसे गुंडों की कोई औकात नहीं। जब सब इतना रैमडन जा ही रहा था तो जातिवादी बातें कैसे ना होती। लिखा गया, अतीक ब्राह्मण थोड़े है जो गाड़ी पलट जाएगी, ब्राह्मणों की गाड़ी पलटने में ही सिर्फ बुलडोजर नाथ को इंटरेस्ट है, ऐसा योगी आदित्यनाथ के लिए इन्होंने लिखा। भांति भांति के आरोप लगे कि सुनने में आ रहा है कि atiq ahmed के परिवार की तरफ से कुछ मीडिया चैनल वालों को करोड़ों रुपए दिए गए हैं पूरे रास्ते का लाइव टेलीकास्ट दिखाने के लिए, ताकि atiq ahmed की गाड़ी ना पलट सके। ऐसे मीडिया चैनल वालों को आप क्या कहेंगे? और अगर पैसे ना देते तो क्या होता, जैसा ये सोच रहे हैं उस हिसाब से इनको क्या कहें, कुछ भी हो रहा है। हैवी हैवी बातों के बीच कुछ लाइट दिखाते हैं। ट्विटर पर एक फोटो चल रही है, जाने एआई का कमाल है, फोटोशॉप है या दुनिया में एक शक्ल के सात लोग होते हैं वाला फिल्मी डायलॉग सही हुआ है, लेकिन पाकिस्तान की एक सड़क पर इलॉन मस्क की शक्ल का आदमी घूमता दिखा। कैप्शन में था, पाकिस्तान में फ्रूट चाट के लिए फल खरीदने के बाद इलॉन मस्क। और राहुल गांधी की सांसदी जाने और अडानी मामले में जेपीसी गठन करने की मांग को लेकर कांग्रेस प्रोटेस्ट मोड में है। काले कपड़ों में कांग्रेस के नेता और कई अन्य नेता भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, दिग्विजय सिंह समेत विपक्ष के कई नेता मार्च करते दिखे। लाइमलाइट ब्लैक ड्रेस पर थी सुबह। उधर सुबह ही अनुराग ठाकुर का बयान भी आ चुका था कि राहुल गांधी पिछड़ों का अपमान कर रहे हैं, काले कारनामे फिर काले कपड़े और अब ये काले जादू तक जाने वाले हैं। राहुल गांधी में इतना अहंकार है कि उन्होंने माफी नहीं मांगी और कोर्ट के आदेश को भी नहीं माना। एक व्यक्ति की वजह से ये सत्र नहीं चलने दे रहे। तदुपरांत ट्विटर पर ट्रेंड होता दिखा एक शब्द, काला जादू। वैधानिक चेतावनी, अंधविश्वास में भरोसा ना रखें, ये सब कुछ नहीं होता, बच्चों को डराने की बातें हैं और बच्चों को भी काला जादू से नहीं डराना चाहिए। अलका लांबा लिखती मिली, कांग्रेस का काला जादू भाजपा के सर पर मंडराने लगा है, बच सको तो बचो, हैशटैग मोदानी वर्सेस राहुल गांधी। लोगों ने बदले में लिखा, किस स्तर पर पहुंच गई है भारतीय राजनीति, एक दूसरे के लिए नफरत पहले ही क्या कम है जो अब ऐसे शब्दों का सहारा लेना पड़ रहा है, हद हो गई। फिर कोट्स में काला जादू। कुछ तो ऐसे ट्वीट आए कि पढ़कर आप कहें कि इसका क्या ही मतलब है। जैसे कि यूजर ने लिखा, बाप रे फिर से काला जादू, मोडानी अब नहीं बच पाएगा। और राहुल गांधी जी हिंदू हृदय सम्राट हैं, उनकी सांसद सदस्यता निरस्त करके अपना संपूर्ण विनाश मोडानी ने खुद आमंत्रित किया है। बीजेपी स्वाहा, मोडानी स्वाहा।
फट। भाजपा के समर्थक पीएम मोदी का एक पुराना वीडियो काला जादू वाले संदर्भ में ही साथ में लगा के लिखते मिले कि जितना भी काला जादू करना है कर लो, जनता तुम पर विश्वास नहीं करने वाली। पीयूष गोयल, उनका भी ट्वीट दिखा, उन्होंने लिखा कि उनके सब प्रयास फेल हो चुके हैं, ऐसी परिस्थिति में उनके पास एक काला जादू ही शेष रह गया है। वो ये नहीं समझते कि जनता का विश्वास वो पूरी तरह से खो चुके हैं और अब कुछ भी कर लें जनता उन पर भरोसा नहीं करेगी। ट्विटर से लेकर इंस्टा के मीम पेजेस तक वायरल है अंकिता नाम की यूजर का शेयर किया हुआ स्क्रीनशॉट। एक बंदे की फ्लर्टिंग का सबूत है। वैसे तो किसी के पर्सनल चैट हो या फ्लर्टिंग जैसी चीजें मैं इस शो में दिखाने या वैसे भी शेयर किए जाने के खिलाफ हूँ, लेकिन यहाँ सब उस चीज को हेल्दी वे में ले रहे हैं इसलिए दिखा रहे हैं। तो हुआ ये कि अंकिता ने स्टोरी में अपनी फोटो लगाई होगी और उस पर एक बंदे ने रिप्लाई किया। रिप्लाई क्या किया? भगवान उस डायनासोर का भला करे जो वो जीवाश्म ईंधन बनने के लिए मर गया, जिसके शोधन से वो जाकर उस कार का पेट्रोल बना जिसे आपकी मम्मा अस्पताल में आपको जन्म देने के लिए ले गई। यह स्क्रीनशॉट उन्होंने ट्विटर पर डाला और बम्पर चल गया। Social List में अब बारी है पिक ऑफ the day की, और पिक ऑफ the day में आज आपको दिखाते हैं एक ताबूत, एक शव गाड़ी है, एम्बुलेंस है, एक ताबूत है, वो बक्सा जिसमें लाश ले जाई जाती है। जो दिखता है दुख का विषय है, लेकिन जैसे ही वीडियो पूरा दिखेगा बात पूरी खुलेगी, दुखी कोई नहीं रह जाएगा, हंसी आएगी और सिर धुनना रह जाएगा, क्योंकि गया उत्पाद विभाग की टीम ने एक एम्बुलेंस में ताबूत से कुछ बरामद किया है। मुर्दा नहीं, कुछ ऐसा जो मुर्दे को जिला दे और जीते जागते इंसान को मौत की ओर धीरे धीरे धकेलना शुरू कर दे। शराब, जी हाँ, 212 बोतल विदेशी शराब को एम्बुलेंस के अंदर रखे ताबूत में छिपाकर रांची से मुजफ्फरपुर ले जाया जा रहा था, रास्ते में धर लिया गया। देखिए वीडियो। बाकी आज के Social List में इतना ही। उल्लू की कहानी आपको आराम से सुनाएंगे। आप क्या करिए, अभी आप सुनिए LT premium के बारे में ये जानकारी, पूरी हवा बना दूंगा मैं।
सिर्फ 59 रुपए महीने में पाइए YouTube पर LT premium. किसी भी प्लेटफॉर्म से 3 दिन पहले देखिए हमारे प्रीमियम प्रोग्राम जैसे guest in the news room, किताब वाला आदि। इसके अलावा बहुत कुछ। सब्सक्राइब करने के लिए लल्लनटॉप के YouTube channel पर जाकर क्लिक करें ज्वाइन बटन।